महाभारत काल की बात है. एक बार कृष्ण और बलराम किसी जंगल से गुजर रहे थे. चलते चलते काफी समय बीत गया और अब सूरज भी लगभग डूगने वाला था. अंधेरे में आगे बढ़ना संभव नहीं था. इसलिए कृष्ण बोले, बलराम, हम ऐसा करते हैं कि अपने गंतव्य की और बढ़ चलेगे. बलराम बोले, पर इस घने जंगल में हमें खत्रा हो सकता है. यहां सोना उचित नहीं होगा. हमें जाग कर ही रात बितानी होगी. अच्छा. हम ऐसा करते हैं कि पहले मैं सोता हूँ और तब तक तुम पहरा देते रहो, और फिर जैस ही तुम्हें नींग आये तुम मुझे जगा देना. तब मैं पहरा दूंगा और तुम सो जाना. कृष्ण ने सुझाव दिया. बलराम तयार हो गए. कुछ ही पलों में कृष्ण गेहरी नींग में चले गए और तभी बलराम को एक भयानक आकरिते उनकी ओर आती दिखी, व है के कारण बलराम का आकार कुछ छोटा हो गया और राक्षस और विशाल हो गया. उसके बाद राक्षस एक बार और चीखा और पुनह. बलराम दर कर काप उठे, अब बलराम और भी सिकुड गए और राक्षस पहले से भी बढ़ा हो गया. राक्षस धीरे धीरे बलराम की और बढ़ने लगा, बलराम पहले से ही भयभीत थे, और उस विशालकाय राक्षस को अपनी और आता देख जोर से चीख पड़े, क्रिश्ना, और चीखते ही वही मूर्चित होकर गिर पड़े, बलराम की आवाज सुनकर क्रिश्न उठे, बलराम को वहां देख उन्होंने सोच कि बलराम पहरा देते दते ठक गए और सोने से पहले उन्हें आवाज दे दी, अब क्रिश्न पहरा देने लगे, कुछ देर बाद वही राक्षस उनके सामने आया और जोर से चीखा, क्रिश्न जरा भी घबराए नहीं और बोले, बताओ तुम इस तरह चीख क्या चाहिए त इसबार भी कुछ विचित घटा, क्रिश्न के साहस के कारण, उनका आकार कुछ बढ़ गया और राक्षस का आकार कुछ घट गया, राक्षस को पहली बार कोई ऐसा मिला था, जो उससे दर नहीं रहा था, घबराहट में वह पुनह क्रिश्न पर जोर से चीखा, इस बार भी क्रिशन नहीं डरे और उनका आकार और भी बड़ा हो गया जबकि राक्षस पहले से भी छोटा हो गया। एक आखरी प्रयास में राक्षस पूरी ताकत से चीखा पर क्रिशन मुस्कुरा उठे और फिर से बोले बताओ तो क्या चाहिए तुम्हे। फिर क्या था राक्षस से कुड कर बिलकुल छोटा हो गया और क्रिशन ने उसे हठेली में लेकर अपनी धोती में बाद लिया और फिर कमर में खोंस कर रख लिया। कुछ ही देर में सुबह हो गई, कृष्ण ने बलराम को उठाया और आगे बढ़ने के लिए कहा, वे धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे तभी बलराम उत्तेजित होते हुए बोले, पता है कल रात में क्या हुआ था, एक भयानक राक्षस हमें मारने आया था, रुको रुको, इसकी बात तो नहीं कर रहे हो, हाँ, ये वही है, पर कल जब मैंने इसे देखा था तो ये बहुत बढ़ा था, ये इतना छोटा कैसे हो गया, बलराम आश्चर्यचकित होते हुए बोले, कृष्ण बोले, जब जीवन में तुम किसी ऐसी चीज से बचने की कोशिश करते हो, जिसका तुम्हे सामना करना चाहिए तो वो तुमसे बड़ी हो जाती है, और तुम पर नियंतरन करने लगती है, लेकिन जब तुम उस चीज का सामना करते हो, जिसका सामना तुम्हे करना चाहिए तो तुम उससे बड़े हो जाते हो, और उसे नियंतरित करने लगते हो, दो अगर हम इन situations को avoid करते रहते हैं तो ये समस्याएं और भी बड़ी होती चली जाती हैं और ultimately हमें control करने लगती हैं लेकिन अगर हम इनका सामना करते हैं, हिम्मत के साथ इन्हें face करते हैं तो यही समस्याएं धीरे धीरे छोटी होती चली जाती हैं और अंततह हम उन पर काबू प चाहिए तो उसे avoid मत करिए, जिसे face करना है उसे face करिए, उससे बचने की कोशिश मत करिए जब आप ऐसा करेंगे तो देखते देखते ही वे समस्याएं इतनी छोटी हो जाएंगी कि आप आराम से उन पर नियंतरन कर सकेंगे और उन्हें हमेशा, हमेशा के लिए खत्म कर सकेंगे तो कैसी लगी आपको ये छोटी सी कहानी हमें कमेंट करें और कहानी को शेयर जरूर करें